एक है लो गाईज मैं हरदीप सिंग फ्राम गति गुरूप अफ्लासिज आप सभी का स्वाग्द करता हो गाईज इस वक्त हम जो वीडियो बना रहे हैं जो वीडियो आपको आप देख रहे हो वो वीडियो जो है वो अप्लोड की थी वो थी SSJ2 लेकिन बहुत सारे बच्चों की डिमांड के उपर के भाई हमें जे वन पेपर आया तो हमें उसकी अंसर की चाहिए तो अभी हम SSJ1 की जो अंसर की है वो अपलोड कर रहे हैं ठीक है तो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस किये जैसे कि सबसे पहले आप पोश्चन आया था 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 फेमस पैंटिंग क्रिष्णा विद गोपिज आर पैंट बाइ किस ने पैंट की इसको मनकू बी ऑप्शन बर्त मीट्स रामायद चिक्त्रकोट बिलॉंस तो विच सब्सकूल अफ राजस्थानी स्कूल अमिनेचर पैं दी अंसर वेल रिमेन जात का स्टोरीज ठीक है तो यह अपने अंसर इसके रहेंगे टेक्नीक औफ यॉर्पियन फ्रेस्को पैंटिंग जो है है एडन इंपक्ट ओन विच स्टाइल ऑफ इंडिया कौन सा मुगल स्टाइल ठीक है ग्रेट आर्टेस्ट नैंसुक बिलॉंग क्योंकि बाखी समय ने इन्होंने चंबा जो है घडवाल चंबा क्योंकि वह मारे राजासानी में आते ही नहीं तो ओविस्टी बात है वह उप्शन समारे रहेंगे नहीं विच आटेस्ट अफ मुगल स्कूल वास नौन अस तबरेज मीर सईयद अली विकोज ही वास फ्रॉ नाथद्वारा ठीक है नाथद्वारा जो पेंटिंग्स है क्योंकि इसलिए उसको नाथद्वारा बेंटिंग्स भी बोलते हैं डी उसका अंसर रहेगा मैनुस्क्रिप्ट तारीफ ए हुसेन शाही हैस बिन असाइंड टू टाइम पिरिड़ों 1565 तो 6980 एंड कहां पर प्र पूना में इसको जो है अभी प्रिजर्व करके रखा गया है आगे मारे पास सेक्शन भी आ जाता है मैक्सिमम पेंटिंग ऑफ जोद्पूर स्टाइल किसके टाइम पिरिड़ पे हुई है ए राजामान सिंग विच वन इस नॉट आफ फीचर ऑफ सीरीज ऑ रासमंजरी बी बिक फ्लोरा एंड फोना बॉर्डर दे में आर्टेस्ट ऑबुकान बिकने स्कूल वर डैश विल्रमें बी अली राजा एंड रुकनू दीन ठीक है क्योंकि मेर सेयद अली अब्दूस मत जो है वो इसको में आ नहीं सकते ठीक है क्योंकि वो अलरी मुगल स्कूल में जा कौन सी चीज है क्योंकि उसमें देखिए अंसर रहेगा सेंट टीचिंग इस डिसीपल क्योंकि यहां पर अपने डिसीपल को वो नहीं बढ़ा रहा है यह हमने उसमें देखा है हजरत निजामुदिन ओल्या में देखा है लेकिन यहां पर नहीं है क्योंकि वो दो लेबर ज हैं जो आपस में काम कर रहे हैं आपस में बाते कर रहे हैं simplicity वहां पर हमें दिखाई दे रही है ठीक है 17th अपना question है the Persian translation and illustrated version of Hindu epic dash came to be known as Anwari Sunheli है उसको क्या कहा गया that is panchantra which one of the is the painting of the Ramayana series भरत meets Rama at Chitrakoot यही माने जाएगी क्रिश्ना जो है वो नहीं आते है वहां पर ठीक है क्रिश्ना विद्गोपी जो है वो नहीं आती मारु रागी नहीं भी नहीं आती है ना the originator of Indian miniature painting in 15th century was क्या था that is बहजाद ठीक है answer B is option रहेगा तो पड़ is related to Rajasani folk art on whose request the painting Kabir and Raihdas बनाई गई on the request of Dharashi को ठीक है 22 questionnaire tree and figure on the right are informally balanced by the seated figure on the left that is answer is identify the painting hazard Nizamudin Aulia and Amir Khusro see to have is cancer ठीक है न क्रिश्ना विद्गोपीज में भी नहीं रह सकता Nizamudin Aulia and Amir Khusro ही अपना एक रहता है फालों बर्ड रचस उसमें कोई figure है ही नहीं ठीक है ना मतलब ऐसी कोई खास figure है ही नहीं बर्ड मेट स्रामनेट चिद्रकूट उसमें बहुत जाड़ा figures है 23 है in the Bisholi school of miniature painting artists used raised dash to imitate pearls in jewelry the answer will remain silver color वैसे तो इसका answer होना चाहिए falcon on the bird is लेकिन cbse थोड़ी वो कभी नगभी उनका दिमाग खराब हो जाता है तो वह all of the above भी लगा सकते हैं अगर वो इसके हिसाब से चले with the flower and foliage design क्योंकि हर जगा पे उन्होंने foliage design तो दिखाए है लेकिन जो कैलेग्राफ ही है वो mainly सरफ और सरफ falcon on bird rest में की गई है तो अगे हमारा section c शुरू हो जाता है जो के आपको paragraph दिया गया है यहां पर एक बात सीथी आपने ध्यान रखना है six polo sticks six are covering the ball six polo sticks obviously बात है जो वहां पे मतलब six figures खेलती हुए हमें दिखाई दे रही है तो उसका answer is simple simple answer जो है वो रहेगा the above extract has been taken from jogan players ठीक है न चांद बीबी playing polo इसमें नहीं आएगी क्योंकि चांद बीबी playing polo में वैसे वी पांच figures है चार वो खेल रही है पांच वहां उनका attendant है ठीक है who is the artist of this painting obviously बात है दाना ठीक है which of the following is the sub school of this painting a Jodhpur what was the time period of this painting a 18th century this painting was made in the time period of whom that is Raja Man Singh how many horses have been shown in the painting obviously six horses है वो दिखाई जेते हैं तो guys इस video में इतना ही क्योंकि paper पर खत्म हो गया है है ना तो best of luck for your next exam term 2 के लिए term 2 बड़ी ही जल्दी शुरू करेंगे और हाँ एक बात याद रखना तकरीबन तकरीबन ncrt पढ़ना term 2 के लिए भी क्योंकि ज्यादातर paper ncrt से ही आया है ठीक है thank you very much guys bye bye everyone